नमस्कार, आप सबका मेरे channel Bindas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। जोधपुर की pyajkikachouri बहुत ज़्यादा फेमस होती है। ये देखिए कितनी अच्छी और फूली फूली कचौरियाँ बनी भी हैं। और ये pyajkikachouri बहुत ज़्यादा मसालेदार चटपटी होती है और इसे एक से दो दिन रखकर खा सकते हैं, क्योंकि इस कचौरी को बनाने के लिए हमने बिल्कुल भी आलू का इस्तेमाल नहीं किया है। अगर हम कचौरी के अंदर आलू की फिलिंग करते हैं तो वो थोड़ा सा भुस जाती है, यानी उसका टेस्ट सुबह से शाम तक ख़राब हो जाता है। लेकिन इसमें हमने केवल प्याज और बेसन की फिलिंग ली है। आप देखिएगा कि इसकी फिलिंग कितनी अच्छी है और बहुत ही करारी और कुरकुरी कचौरी भी बनी है और स्वाद में तो क्या कहने, बहुत ही ज़्यादा चटपटी और मसालेदार। एक बार इस रेसिपी को आप अपने घर में ट्राई करें, आप सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम एक फ्राइंग पैन के अंदर, आप चाहें तो देसी घी या ऑयल, दो टेबलस्पून मैंने देसी घी लिया है, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। चार टेबलस्पून यानी घर के जो हम खाने वाला चम्मच होता है, चार चम्मच हम इसके अंदर बेसन डाल देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर अच्छी तरह से हम बेसन को रोस्ट कर लेंगे। तीन चार मिनट के अंदर बेसन के अंदर से खुशबू आनी शुरू हो जाएगी भुनने की, तो इसका मतलब हमारा बेसन अच्छी तरह से भुनकर तैयार है। अच्छी तरह से बेसन को भूनने के बाद हम इसे गैस से नीचे उतार देंगे। किसी प्लेट के अंदर इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। और अब हम इसके इसी कढ़ाई के अंदर हम फिर दोबारा से दो से तीन टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल लेंगे। तेल गर्म होने के बाद इसके अंदर हाफ टी स्पून हम इसमें हींग डाल देंगे, हाफ टी स्पून जीरा डाल देंगे, एक टीस्पून हम इसके अंदर साबुत धनिए के बीज डाल देंगे। धनिए से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और हाफ टी स्पून हम इसके अंदर सौंफ डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से भून लेंगे। भूनने के बाद हम इसके अंदर दो टेबलस्पून के लगभग बारीक काटा हुआ मैंने काजू डाला है। वैसे पूरी तरह ऑप्शनल है, लेकिन एक बार आप pyajkikachouri इस तरह बनाकर देखिए तो आपको बहुत ही अलग और बढ़िया टेस्ट आएगा। आप चाहें तो काजू टुकड़ा की जगह इसके अंदर मूंगफली भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम दो टेबलस्पून के लगभग अदरक और हरी मिर्च को बारीक पीस कर डाल देंगे। फिर इसके अंदर हम दो से तीन मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने बहुत बारीक नहीं काटा है, मोटा-मोटा काटा है, उसको हम ऐड कर देंगे और सारे मसालों को अच्छी तरह से भूनते रहेंगे। जब प्याज थोड़ा सा भुन जाएँगे तो हम इसके अंदर एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। एक टीस्पून मैंने इसमें गरम मसाला डाला है, एक टीस्पून मैंने इसके अंदर नमक डाला है। नमक और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है। सारे मसालों को हम अच्छी तरह से फुल फ्लेम के ऊपर अच्छी तरह से लगातार चलाते हुए भूनेंगे। हमें प्याज को बिल्कुल भी इसका कलर चेंज नहीं करना, बस अच्छी तरह भूनना है। अब हम इसके अंदर एक टीस्पून के लगभग कसूरी मेथी पाउडर डाल देंगे। एक टीस्पून मैंने इसमें degi lal mirch powder डाल दिया है।
और डेढ़ टीस्पून के लगभग मैंने इसके अंदर अमचूर पाउडर डाला है। इससे इसका बहुत ही अच्छा और करारा चटपटा फ्लेवर आएगा। सारे मसालों को अच्छी तरह से हम चला लेंगे। ये देखिए प्याज और मसाले अच्छी तरह मिक्स हो गए हैं। अब हम इसके अंदर जो बेसन हमने भून कर रखा था वो ऐड कर देंगे। ना तो हमें इसके अंदर बिल्कुल भी पानी ऐड करना है और ना ही हम इसमें आलू ऐड करेंगे। अगर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे तो सारा मसाला ख़राब हो जाएगा और कचौरी दो दिन तक नहीं चल पाएगी। इस तरह सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिलाएंगे तो ये अपने आप ही बेसन जो है वो रिफाइंड ऑयल और प्याज को अच्छी तरह एब्जॉर्ब कर लेगा। अब हम इसके अंदर एक टीस्पून चीनी डाल देंगे। चीनी डालने से सारे मसालों का टेस्ट बिल्कुल बैलेंस हो जाएगा। साथ में मैंने इसके अंदर डेढ़ टेबल स्पून यानी पंद्रह बीस किशमिश भी डाल दी है इस तरह से। अब हमारी बहुत ही बढ़िया फिलिंग बनकर तैयार है। इतनी देर अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। साथ में अब हम कचौरी के लिए मैदा जो है उसकी तैयारी करेंगे। एक बाउल के अंदर मैंने दो कप के लगभग मैदा लिए, ये ढाई सौ ग्राम मैदा है और इसमें दस कचौरी बनकर तैयार हो जाएंगी। अब हम इसके अंदर हाफ टी स्पून के लगभग अजवाइन को अच्छी तरह से क्रश करके डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर बढ़ जाता है। हाफ टी स्पून हम इसके अंदर नमक डाल देंगे और वन फोर टी स्पून हम इसके अंदर बेकिंग सोडा डाल देंगे। सोडा डालने से कचौरी बहुत खस्ता बनती है। और अब हम इसके अंदर आप चाहें तो देसी घी डाल सकते हैं, मैंने दो टेबलस्पून देसी घी डाला है, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं। हमें मोयन जो है वो इतना लगाना है कि जब हम अच्छी तरह से घी या रिफाइंड ऑयल को इसमें मिलाएं और उसके बाद इसकी मुट्ठी सी बनाकर देखें, अगर ये मुट्ठी सही तरह बनती है तो इसका मतलब मोयन बिल्कुल परफेक्ट लगकर तैयार है। ये देखिए मैंने अच्छी तरह मिलाया, ये मुट्ठी बनाई, ये बन रही है, इसका मतलब मोयन बिल्कुल सही लगा है। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा रूम टेम्परेचर का पानी डालते हुए इसका एक बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। हमें इस डो को, कचौरी का जो डो होता है उसे बिल्कुल भी हार्ड नहीं गूंदना, जैसा हम घर में रोटी बनाने के लिए आटा गूंदते हैं बस उसी तरह का डो हमें गूंद कर तैयार करना है। और अब हम अच्छी तरह से इसे दो तीन मिनट तक अच्छी तरह गूंदेंगे और फिर हल्का सा ऑयल का हाथ लगाकर इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। आधे घंटे के बाद हमारा अच्छी तरह से ये जो आटा है वो पूरी तरह सेट हो जाएगा मैदा, और कचौरी बनाने के लिए पूरी तरह रेडी है। इतनी देर जो फिलिंग थी वो ठंडी हो गई है, उसे हम एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे। अब हम इसके अंदर हरे धनिए के दो से तीन टेबलस्पून बारीक कटे हुए पत्ते डाल देंगे। पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो काजू किशमिश और हरा धनिए के पत्ते को स्किप कर सकते हैं, लेकिन इन सब चीज़ों से इन कचौरियों का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आने वाला है। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। बिल्कुल हमें नींबू के आर के आकार के गोले बनाने हैं और इतने सामान के अंदर पूरे दस गोले बनकर तैयार हुए हैं।
इस तरह से देखिए, इसमें मेरे को आलू मिलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी और इससे प्याज का बहुत ही करारा टेस्ट आने वाला है। सामान जितना भी हमें इस्तेमाल होगा वो सब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। और मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, आपके घर में भी और आपको भी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। इतनी देर हमारा मैदा अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब हम उसकी बराबर की एक साथ लोई तोड़ लेंगे। मैंने कुल मिलाकर इसकी दस लोई तोड़ी हैं क्योंकि दस ही बॉल बनकर तैयार हुई थी। इस तरह बहुत अच्छी दस कचौरियाँ इतने सामान में हमारी बनकर तैयार होंगी। अगर हम इन बाज़ार से इन दस कचौरियों को लाने के लिए जाएं तो उसको कम से कम, मुझे कुछ आइडिया नहीं है, डेढ़ सौ या दो सौ रुपये तो आराम से लगेंगे और वो तब भी उतनी ज़्यादा अच्छी और फ्लेवरफुल नहीं होगी। कचौरी का साइज़ हमें मीडियम रखना है। वैसे कचौरी का साइज़ आप अपनी हिसाब से थोड़ा सा कम या थोड़ा सा ज़्यादा जैसा चाहे वैसा रख सकते हैं। बस इस तरह से हमें एक कटोरी सी बनानी है, किनारे उसके पतले रखने हैं और फिर उसे अच्छी तरह से कटोरी की शेप दे के उसके अंदर जो बॉल हमने फिलिंग की बनाई थी वो रख देनी है और उसे चारों तरफ से सील करते हुए इस तरह लोई सी बना लेनी है। इस तरह बॉल बना बनाकर हम रख लेंगे। फिर उन्हें हम हल्के हाथ से चारों तरफ से दबाएंगे ताकि वो एक बिल्कुल कचौरी की शेप ले लें। ये देखिए, मैं आपको एक और करके दिखाती हूँ। इस तरह से मैंने बीच में फिलिंग रखी। अब इसे हम सब तरफ से सील करेंगे, अच्छी तरह से बिल्कुल पैक करके गोल करके बंद कर देंगे ताकि जो इसका जोड़ है वो हमें नज़र ना आए। अब हम इसे बीच में हल्के हाथ से दो से तीन बार दबाएंगे जिससे ये बिल्कुल परफेक्ट कचौरी की शेप बन जाएगी। ये देखिए, ऐसे हमारी सारी कचौरियाँ बनकर तैयार हैं। अब हम एक कढ़ाई के अंदर रिफाइंड ऑयल गरम करेंगे। हमें इसे ज़्यादा तेज़ गरम नहीं करना है क्योंकि हमें बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम के ऊपर कचौरियों को तलना है। एक एक करके हम चार से पाँच, अगर आप कम रिफाइंड ऑयल लेंगे तो दो दो तीन तीन कचौरी, और अगर रिफाइंड ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा लें तो हम चार से पाँच कचौरी एक बार में तल सकते हैं। मैंने पाँच पाँच करके कचौरियाँ तली हैं। हमें इन्हें डालने के बाद बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। जैसे ये हल्की सी तलने लगेंगी ये अपने आप से ऊपर आ जाएंगी और जब ये अपने आप ऊपर आएंगी तब हमें इन्हें धीरे से बिल्कुल हल्के हाथ से पलट देना है और फिर आराम से बैठ जाना है, क्योंकि कचौरियों को तलने में एक बैच को दस से बारह मिनट का टाइम लग जाता है। अगर आप तेज़ गैस पर तलेंगे तो ये ऊपर से अच्छी तरह से ब्राउन हो जाएंगी, लेकिन ये अंदर से थोड़ी सी कच्ची रह जाएंगी। इसलिए बस कचौरी को पलट दीजिए और तीन चार मिनट पाँच मिनट तसल्ली से बैठ जाइए या कोई भी और काम निपटा लीजिए। उसके बाद फिर एक बार पलट दीजिए और फिर उसके बाद आराम से आप अपना काम निपटाइए। इस तरह से दो से तीन बार करने पर ये देखिए कितनी अच्छा अच्छी कचौरियाँ तलकर तैयार हुई हैं। मैं आपको एक पलट कर दिखाती हूँ। सारी कचौरियाँ फूली हैं जितनी भी मैंने बनाई थी दस की दस, और बहुत ही अच्छी गोल्डन ब्राउन करके अपने आप ही तली हैं। मैंने इसको तलने के अंदर ज़्यादा मेहनत भी नहीं की है।
इन कचौरियों को आप छोलों के साथ, आलू की सब्जी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे ये इतनी ज़्यादा मसालेदार बनी है कि इनके, इनको सर्व करने के लिए किसी भी दूसरी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप केवल चाय के साथ ही इन कचौरियों को सर्व कर सकते हैं। अगर आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे खाना बनाना अच्छा लगता है, मैं नई नई वीडियोज़ लाने की कोशिश करती हूँ और जो भी रोज़ में मेरा मन करता है रेसिपी बनाने का, मैं वही भी रेसिपी बनाती हूँ, चाहे मुझे उसे बनाने में कितना भी टाइम लगे, क्योंकि खाना बनाने के लिए मन जो है उसका अच्छा होना ज़रूरी है, मेरा ये मानना है। इस तरह से अब हम दूसरा बैच भी तल लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाली मेरी सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये देखिए कितनी अच्छी कचौरी बनी है, दोनों तरफ से बिल्कुल अच्छी तरह से गोल्डन हुई हुई है और बहुत ज़्यादा अभी ये गर्म है। मैंने इसके साथ सर्व करने के लिए आलू की सब्ज़ी भी तैयार की थी। बिल्कुल दोनों तरफ से एक सार है, हमें पता भी नहीं लग रहा कि इसका जोड़ कहाँ है। अब मैं आपको एक कचौरी तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए इसमें कितना ज़्यादा मसाला भरा हुआ है। आपको लग रहा है इस इतने सारे मसाले के साथ हमें किसी सब्ज़ी की ज़रूरत है? ना तो मुझे ज़रूरत है और ना ही आप लोगों को इसके साथ किसी भी सब्ज़ी वगैरह की ज़रूरत होगी। लेकिन फिर भी सर्व करने के लिए अगर आप नाश्ते में बना रहे हैं तो आप आलू की सब्ज़ी या किसी भी और चीज़ के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। आप इसे खाली चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ हो।